अगर अंतर्गत देखा जाए तो बेहद ही मजबूत, बेहद बड़ा नजर आता है, लेकिन लोकसभा के दृष्टिकोण से वो स्थिति, वो मजबूत यहाँ पर स्थिति नहीं है कि वो 30 सीटों पर उतरे और 30 सीटों पर यहाँ गठबंधन में होने के साथ अपने सहयोगी दल साथ होने के बावजूद मजबूती से ताल ठोक पाए।
और वहीं पश्चिम बंगाल पर रुख कर लिया जाए तो वहां भी ममता बनर्जी के सुर बदलते हुए नजर आए। तो ऐसे में अब यहाँ पर बाकी के जो अन्य पार्टियां बचती हैं, जैसे कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी है जो कांग्रेस के साथ सीट शेयरिंग को लेकर अपना फैसला सुना चुकी है, तो ऐसे में मल्लिकार्जुन खड़गे और rahul gandhi को और भी बदलाव करने होंगे जिससे कि जितने भी दल उनके गठबंधन में बचे हुए हैं वो बचे रहें। और वहीं पश्चिम बंगाल पर रुख कर लिया जाए तो वहां भी ममता बनर्जी के सुर बदलते हुए नजर आए। तो ऐसे में अब यहाँ पर बाकी के जो अन्य पार्टियां बचती हैं, जैसे कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी है जो कांग्रेस के साथ सीट शेयरिंग को लेकर अपना फैसला सुना चुकी है, तो ऐसे में मल्लिकार्जुन खड़गे और rahul gandhi को और भी बदलाव करने होंगे जिससे कि जितने भी दल उनके गठबंधन में बचे हुए हैं वो बचे रहें।
लोकसभा चुनाव की तैयारियों से पहले तमाम राजनीतिक दल सीट शेयरिंग के मुद्दे को लेकर फंसे पेच को सुलझाना चाहते हैं। इस कड़ी में आगे आने वाले वक्त में अब पता चल पाएगा कि किन राजनीतिक दलों की यहां से नैया पार लग पाएगी और कौन से राजनीतिक दल यहां पर आने वाले वक्त में जो है अपनी तमाम सीट शेयरिंग की जो गुत्थी फंसी हुई है उनको सुलझाकर लोकसभा चुनाव में बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे। बिहार की बात करें तो 40 लोकसभा की सीटें हैं। इंडिया गठबंधन के दलों की बात की जाए तो 30 लोकसभा सीटों पर आरजेडी अकेले चुनाव जीतने का दम भरती नजर आ रही है, जबकि 7 सीटों पर कांग्रेस पार्टी के साथ सहमति बनती हुई दिखाई दे रही है। दूसरी तरफ बात करें तो 3 सीटें यहां पर तमाम वाम दलों के लिए छोड़ी जा रही हैं। यानी कि कहीं ना कहीं पिछले वक्त में जो जनविश्वास यात्रा निकाली गई tejashwi yadav के द्वारा और उसके साथ साथ जनविश्वास रैली की गई बिहार के पटना में गांधी मैदान में, उस रैली में विपक्ष के तमाम दिग्गज नेता यहाँ उस रैली स्थल पर उमड़े थे और वहां पर मोदी सरकार के खिलाफ एकजुट होकर चुनाव लड़ने की सौगंध लेते नजर आए थे। अब देखना होगा कि आखिरकार इंडिया गठबंधन बिहार की राजनीति में कितना परचम लहरा पाता है। न्यूज रूम में इस वक्त मेरी मौजूदगी है, अक्षय मेरे सहयोगी मेरे साथ है। अक्षय से जानने की कोशिश करेंगे कि अक्षय, जो स्थिति इस वक्त बनी हुई है, आरजेडी 30 सीटों पर चुनाव लड़ने का दम भर रही है, कांग्रेस को 7 सीटें दी जा रही है, अन्य जो दल हैं उनको 3 सीटों पर यहां पर रोकने की कोशिश की जा रही है। क्या ये ओवर कॉन्फिडेंस दिखाई देता है आरजेडी के अंदर?
देखिए बिल्कुल ही नज़र तो यही आता है, क्योंकि 30 सीटें 30 सीटें देखिए बहुत मुझे लगता है बड़ा एक आंकड़ा हो जाता है जब आपके पास वर्तमान में लोकसभा में एक भी सांसद ना हो। और जिस कांग्रेस को 7 सीटों की पेशकश आरजेडी यहां करती नजर आ रही है, बिहार में केवल कांग्रेस ही है विपक्ष में जो यहां सांसद है या जिसके पास सांसद है, जिसके पास लोकसभा सीट है। अब आप देखेंगे 2019 का लोकसभा चुनाव महागठबंधन के सामने जब एनडीए था तो उस वक्त केवल 3 ही दल एनडीए गठबंधन का हिस्सा थे, जिसमें BJP, उसके साथ जेडीयू और अविभाजित लोजपा, जहां पर 17 BJP ने जीती थी, 16 सीटें यहां कांग्रेस के खिलाफ जाते हुए जेडीयू ने जीती थी और शेष 5 सीटों पर यहां अविभाजित लोजपा जीत दर्ज करने में कामयाब रही थी, छह सीटों पर, माफ कीजिएगा। पर अब देखिए बिहार में उस वक्त केवल एक सीट बची जिस पर कांग्रेस जीती, यानी 2019 के आम चुनावों में महागठबंधन की खाते में केवल एक सीट आई थी, वो भी कांग्रेस के खाते में गई थी। अब उसी ही कांग्रेस को आरजेडी महज सात सीटें दिखा रही है, जबकि कांग्रेस यहां पर पंद्रह से अट्ठारह सीटों का मन बनाकर बिहार में अपने कदम आगे बढ़ा रही है। अब आप देखेंगे यहाँ पर जो तीस सीटें आरजेडी अपने लिए लेकर के चल रही है, वहां पर बात यह निकल के आ रही है कि उन तीस सीटों में वे सभी की सभी सोलह सीटें हैं जहां पर जेडीयू अपने उम्मीदवार उतारेगी। इसके अलावा BJP वाली भी कई सीटें यहां पर आने वाली है, जबकि वर्तमान में देखा जाएगा तो लोकसभा में कोई भी यहां पर एक भी सांसद नहीं है जो जेडीयू या जेडीयू के खिलाफ जाकर आरजेडी का बिहार में यहाँ प्रतिनिधित्व करता हो। तो कुल मिलाकर के कोई ऐसा सियासी वर्चस्व लोकसभा में नजर नहीं आता। हालांकि अगर विधानसभा के दृष्टिकोण से देखेंगे तो 2020 के विधानसभा चुनाव राज्य के हुए, वहां पर सबसे बड़ा दल बनकर आरजेडी ही निकली थी। लेकिन वर्तमान में लोकसभा में कोई ऐसा बड़ा यहाँ आधार नहीं है सियासी कि आप तीस सीटों पर यहाँ उतरे और चालीस सीटें सारी ही है, जबकि सात सीटें कांग्रेस की बचाई और तीन सीटें अन्य यहाँ पर वाम दलों की।
लेकिन अक्षय, क्या जो बिहार में आरजेडी विधानसभा के दृष्टिकोण से देखा जाए सबसे बड़ी पार्टी है, तो क्या यही एडवांटेज लेना चाहते हैं वहां पर tejashwi yadav, जो कि कांग्रेस पार्टी को महज सात सीटों पर समेटना चाहते हैं?
देखिए दिनेश, अगर हम इसको थोड़ा करेक्शन की तरफ करें तो वर्तमान में आरजेडी भी सबसे बड़ी पार्टी नहीं रही। आप गौर करेंगे 2020 के चुनावों से उस वक्त आरजेडी सबसे बड़ी पार्टी थी और सबसे बड़ी पार्टी आरजेडी बिहार में इसी महीने, इस साल, माफ कीजिए, इस साल के पिछले महीने फरवरी तक बिहार विधानसभा में फ्लोर टेस्ट हुआ, तब तक बिहार विधानसभा में आरजेडी सबसे बड़ी पार्टी थी। लेकिन उसके बाद आरजेडी के कई विधायकों ने जेडीयू और BJP का दामन थाम लिया है। आप नीलम देवी का आप यहाँ कतई नहीं बुला सकते। नीलम देवी उन विधायकों में से एक थी जिसने क्रॉस वोटिंग फ्लोर टेस्ट के दौरान की थी। अब चर्चा में है उन्हें जेडीयू या BJP यहां पर मुंगेर लोकसभा सीट से टिकट दे सकती है। तो कुल मिलाकर के अगर विधानसभा के हिसाब से देखा जाए तो दूसरी सबसे बड़ी पार्टी जरूर है आरजेडी, जिसका यहां पर सियासी वर्चस्व विधानसभा के अगर अंतर्गत देखा जाए तो बेहद ही मजबूत, बेहद बड़ा नजर आता है। लेकिन लोकसभा के दृष्टिकोण से वो स्थिति, वो मजबूत यहां पर स्थिति नहीं है कि वो तीस सीटों पर उतरे और तीस सीटों पर यहां गठबंधन में होने के साथ अपने सहयोगी दल साथ होने के बावजूद मजबूती से ताल ठोक पाए।
बिल्कुल, यहाँ पर कहीं ना कहीं आरजेडी मजबूती से ताल ठोकने की कोशिश कर रही है और 2024 की लोकसभा चुनाव में कहीं ना कहीं बिहार में फ्रंट फुट पर बैटिंग करती हुई नजर आ रही है। ऐसे में कांग्रेस पार्टी अब कितना दम दिखा पाएगी? यहाँ पर बिहार में जिस तरीके से तमाम राजनीतिक समीकरण बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, उस आधार पर कांग्रेस वहां कमजोर दिखाई दे रही है। इसी आधार पर आरजेडी जो है बड़े दल के रूप में तीस सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है। प्रांशी से अगला सवाल लेंगे। प्रांशी, जिस तरीके से बिहार में महागठबंधन, यूं कहे कि इंडिया गठबंधन, तीस सीटें यहां पर आरजेडी चुनाव के लिए ताल ठोकती नजर आ रही है, सात सीटें कांग्रेस को दी जा रही हैं, तीन सीटें अन्य दलों के लिए खाली छोड़ी जा रही है, तो क्या यहां पर tejashwi yadav जिस आधार पर सियासी जो समीकरण तैयार करते नजर आ रहे हैं उनमें उनको जीत मिल पाएगी?
देखिए, जिस तरह से tejashwi yadav जो रणनीतियां बना रहे हैं उन पर अगर रुख कर लिया जाए तो फिलहाल तो tejashwi yadav BJP के मुकाबले यहां पर रणनीतियां नहीं बनाते हुए देखे जा रहे। tejashwi yadav ने जिस तरह से Chirag Paswan को ऑफर दिया, लेकिन BJP यहां भी खेलती हुई नजर आई। इसके अलावा यहां पर देख लिया जाए तो tejashwi yadav की बाकी की अन्य रणनीतियां जो सामने आ रही, क्योंकि लालू प्रसाद यादव जो अपने बेटे को मुख्यमंत्री बनते हुए देखना चाहते हैं और इस बीच यहाँ पर सुशील मोदी का जो बयान सामने आया वह साफ तौर पर कहते हैं कि नब्बे फीसदी तो वह फेल ही रहे हैं। पांच विभाग रखते हुए नजर आए थे एक वक्त tejashwi yadav डिप्टी सीएम के पद पर भी वह रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं tejashwi yadav फेल रहे। लेकिन tejashwi yadav डिप्टी सीएम के पद पर जब रहे थे उस वक्त को ध्यान में रखते हुए साफ तौर पर दावे कर रहे हैं कि हमने युवा नेता होने के नाते बिहार में काफी बड़े-बड़े बदलाव किए हैं। लेकिन अब ये सब कुछ जनता पर निर्भर करता है कि जनता वाकई में यहाँ पर tejashwi yadav को आगे रखना चाहेगी या फिर नहीं, चाहे उनकी रणनीतियां किसी भी पैमाने पर बनी हो।
लेकिन rahul gandhi की जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा हुई उसमें कहीं ना कहीं उनको रिजल्ट दिखाई दिया होगा, तभी कांग्रेस पार्टी सात सीटों पर यहाँ सहमत होती नजर आई है।
देखिए, rahul gandhi की अगर बात कर ली जाए तो भारत जोड़ो यात्रा के जरिए भी उनकी लोकप्रियता बढ़ी थी, इसी वजह से भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकाली गई। लेकिन कहीं ना कहीं इस बार यात्रा फेल होती हुई दिखाई दे रही है और BJP के पाले में जाते हुए तमाम दिग्गज नेता नजर आ रहे हैं, कांग्रेस की तरफ से हो चाहे अन्य राजनीतिक दलों की तरफ से हो। तो आने वाले समय में यहाँ पर rahul gandhi को अपनी रणनीति में और भी बड़ा बदलाव करना पड़ेगा, क्योंकि कोशिशें यहाँ पर कई और भी अन्य राजनीतिक दलों को लाने की साथ में रही है। लेकिन हमने देखा कि बिहार में गठबंधन टूटता हुआ नजर आया। इसके अलावा देखा गया कि समाजवादी पार्टी से अखिलेश यादव भी अपनी नाराजगी को जाहिर करते हुए नजर आए और वहीं पश्चिम बंगाल पर रुख कर लिया जाए तो वहां भी ममता बनर्जी के सुर बदलते हुए नजर आए। तो ऐसे में अब यहाँ पर बाकी के जो अन्य पार्टियां बचती हैं, जैसे कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी है जो कांग्रेस के साथ सीट शेयरिंग को लेकर अपना फैसला सुना चुकी है, तो ऐसे में मल्लिकार्जुन खड़गे और rahul gandhi को और भी बदलाव करने होंगे जिससे कि जितने भी दल उनके गठबंधन में बचे हुए हैं वो बचे रहें।
बिल्कुल, यहाँ पर कहीं ना कहीं इंडिया गठबंधन की चुनौती जो है rahul gandhi और मल्लिकार्जुन खड़गे समेत पूरी कांग्रेस पार्टी के लिए बड़ी है। और 2024 के लोकसभा चुनाव में जिस तरीके से ये तमाम राजनीतिक उठापटक चल रही है, इसके मद्देनजर यहाँ पर कांग्रेस पार्टी कहीं ना कहीं सहयोगी दलों के समर्थन से केंद्र की सत्ता में वापसी का सपना देख रही है। माही से अगला सवाल लेंगे। माही, जिस तरीके से महागठबंधन में यहाँ पर सीट शेयरिंग को लेकर सुगबुगाहट तेज है कि तीस सीटों पर आरजेडी चुनाव लड़ेगी, सात सीटें कांग्रेस पार्टी को देने की कोशिश की जा रही है, यहाँ पर तीन अन्य दलों को दी जा सकती है। दूसरी तरफ बात करें तो तमाम नेता जो है एनडीए गठबंधन में, चाहे वो Chirag Paswan की बात करें उनको सहमत कर लिया गया है, लेकिन जीतन राम मांझी, Pashupati Paras और उपेंद्र कुशवाहा, मुकेश सहनी, ऐसे तमाम दिग्गज नेता हैं जो सीट शेयरिंग को लेकर अभी भी रूठे हुए हैं एनडीए गठबंधन से। तो क्या यहाँ पर BJP को झटका लगता हुआ नजर आ सकता है?
जी बिल्कुल, जिस तरीके से Pashupati Paras को अब कहीं ना कहीं तेजस्वी की तरफ से एक बड़ा ऑफर मिल सकता है, उन्होंने एक बड़ा रास्ता खोल दिया है tejashwi yadav के लिए। हो सकता है आने वाले समय में Pashupati न-, पा-, पारस वहां पे उनके खेमे में जाते हुए नजर आए, क्योंकि जिस तरीके से Chirag Paswan को उनको सीट देकर खुश कर दिया गया है। अब उनका जो कद है वो पार्टी में कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। जिस तरीके से अभी उनको गवर्नर बन बनने का एक ऑफर दिया गया है, लेकिन आने वाले समय में हो सकता है कि Pashupati Paras कोई गुड़ा गणित लगाते हुए नजर आए और उनको उस चीज से वो खुशी ना मिले और जिसकी वजह से ये सारी चीजें फिर से टूटती हुई नजर आए। वैसे में tejashwi yadav को एक बड़ा कहीं ना कहीं मौका मिला है, अगर वो अपनी पार्टी में उनको ले लेते हैं तो उनके लिए एक बड़ी जीत साबित हो सकती है आने वाले दिनों में।
बिल्कुल, यहाँ पर एनडीए गठबंधन के लिए भी चुनौतियां कम होने का नाम नहीं ले रही हैं और 2024 की लोकसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी बिहार में विशेष तौर पर फूंक फूंक कर कदम रखना चाहती है, जिससे कि आने वाले वक्त में 2019 के आंकड़ों को एक बार फिर से दोहराया जा सके। फिलहाल न्यूज रूम से इस खास कार्यक्रम में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए SPN9news।